जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है, आपका आभार है। और चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया और नहीं जुड़े तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। पुत्र प्राप्ति जो चाहते हैं वही लोग इस वीडियो को देखें, क्योंकि उन्हीं के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है स्पेशली। बहुत बार आप कमेंट्स करते हैं इसके लिए क्या किया जाए, क्या नहीं किया जाए। और एक वीडियो मैंने बताया जिसमें केवल और सिंपल जो हमारे धार्मिक रीति रिवाज है उन्हें फॉलो करने की बात कही है, इसके लिए अन्य से कोई ऐसा विशिष्ट उपचार उसमें नहीं बताया। सबसे पहली बात कि जो हमारे मन में एक भ्रांति है कि पुत्र जो है वो कुल को आगे बढ़ाता है, सबसे गलत धारणा है। कुल को रियल में तो पुत्री आगे बढ़ाती है, वो दो कुलों को आगे बढ़ाती है, एक हमारा कुल और एक अन्य का कुल। तो ये भ्रांति पहले आप क्लियर कर लें कि पुत्र क्यों चाहिए और पुत्र किस वजह से चाहिए, क्योंकि ये जो एक धारणा है हमारे यहाँ, बहुत सी महिलाओं को पुत्र नहीं होने की वजह से छोड़ दिया जाता है, उनके साथ अत्याचार होता है और न जाने कितनी चीज़ें होती है। तो ये एक घृणित मानसिकता है। पुत्र प्राप्ति जो ईश्वर दे दे वही स्वीकार कर लेना चाहिए। उसके लिए अतिरिक्त जतन या तमाम जितने उपाय नुस्खे ये जितनी भी चीज़ें हैं जो बताई जाती है वो केवल और केवल आपके मन को बहलाने और समझाने के लिए है, क्योंकि जो वास्तविकता है वो इस विषय पर ईश्वर का भी बस नहीं है। और इस दुनिया में जो महिलाओं ने किया है, जो लड़कियों ने किया है, वो इंसान नहीं कर सकता, मतलब पुरुष नहीं कर सकता, वो सभी आयाम उन्होंने प्राप्त किए हैं। तो इसलिए इस मानसिकता से आप बाहर आएं और ख़ासकर जो लोग अपनी बहू के साथ पुत्र नहीं होने की वजह से एक दुर्व्यवहार करते हैं, वो लोग, मैं पर्सनल किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, ऐसे बहुत से लोग आपके आसपास हो सकते हैं, बहुत से लोग इस यातना को झेल भी रहे होंगे। उन लोगों से एक निवेदन है कि आप इससे बाहर आएँ, क्योंकि ये जीवन अनमोल है, ईश्वर का स्मरण करने के लिए, जप करने के लिए, इन सभी झंझटों में, उलझनों में फंसने के लिए नहीं कि पुत्र हो और वही आगे बढ़ाएगा। आजकल का समावेश बिल्कुल अलग है जिसे हम समझ नहीं पाते। इसलिए आप सभी से एक निवेदन है कि अगर आपके मन में ये भ्रांति है, आपके घर में कोई किसी संतान होने वाली है, तो जो भी संतान हो, खासकर लड़कियां, मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूँ, आप सबको स्वीकार करें और इस तरह से दुखी और हताश होने की कोई ज़रूरत आपको नहीं है, क्योंकि यह आप ईश्वर के जो इच्छा है उसके खिलाफ जा रहे हैं और वो जो करता है अच्छा करता है, अन्यथा फिर वो अपने हिसाब से सब चीज़ें सही करता है, जो कि हम आज के इस हालातों में बहुत से ये महामारी से झेल भी रहे हैं। तो वो कुछ भी हो सकती है, इसलिए प्लीज़ इस बात को गंभीरता से लें। आपका जो भी विचार हो कमेंट्स में लिखें और चैनल को लाइक करें, शेयर करें। जय श्री महाकाल।